आपके सामने रखना है अगले चार-फाच दिन तक मैं सबसे पहले मैं आपको ये बतानी की चेश्टा करूँगा आज हम जिस यूग में रह रहे हैं, जिस समय में हम रह रहे हैं और इस समय में रहते हुए हम जिस प्रकार से चीजों को फोचते हैं, समझते हैं आप लोग विज्ञान के भी विद्धियारती हुए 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 स्टुदेंस दो छोई स्टेडिस साइंसेस, सुसल साइंसेस, हुमेनिटीज, लाइंगविजेज लिटरेचर आप लोग किसी भी विशे को पढ़ते हैं तो उसको पढ़ते हुए वो विचार आज आपके समाज में हैं उनके बारे में आपकी क्या दृष्टी बनी है लाइ दूए जदेश्टी साइंसे लाइ लाइ टृष्टी तूब लाइताएंसे लाइट नशाओंसे अरफ्टी लाइटाओंसे लाइटान। which are scattered through media and society and through some other platforms how do you evaluate those things how do you visualize those things जो भी विशे आपके सामने मीडिया के मार्दियम से electronic media हो चाहे print media हो चाहे आपका समाज हो आपके society हो आपके institutions हो आपके neighborhood हो इसे जो भी चीजे आपके सामने आती हैं उनको ले करके आप कैसे सोचते हैं आज आपकी सोचने की जो प्रक्रिया विक्सित हुई है उस विक्सित होने वाली प्रक्रिया के पीछे कौन कौन सी धार आए हैं The faculty of thinking you have developed till date What are the main streams which are responsible to configurate your contemporary thinking जो कुछ भी जिस चीज के बारे में जिसे भी ज्यान के बारे में आपको सोचते हैं इतिहास के बारे में आपको सोचते हैं इतिहास के तमाम सवाल खड़े किये जाते हैं आपके सामने आपके सामने कुछ सवाल खड़े किये जाएं Partition of India में गांधी की भूमिका को ले करके या नहरू की भूमिका को ले करके या सरदार पतेल की भूमिका को ले करके उस सवाल आपके सामने कड़े किये जाएं आप कामने यह जाएंग अटारी जाएंग टार्विका करके आप इन चीजों के बारे में जो टिपनी करते हैं जो कौन से चीज़ें हैं जो आपके कमेंट को जो आपके कमेंट को जो आपके निरने को अन्फिगुरेट करती हैं उसकी रचना करती है लगभग 100 साल का या इक सो पचीस या एक सो टीस साल का इतिहास है इस इतिहास के दोरां आपको अलग अलग प्रकार की दृष्टियां प्राप कुई और उन दृष्टियों के कारण आप आज किसी चीज का मुल्यांकन कर पाते हैं यह प्रश्ण हमारे सामने है कि आज जिस चीज के बारे में भी आप जो सोचते हैं आपकी उस सोच को पनाने में किन-किन दृष्टियों की भूमिका रही है को चार पांच प्रकार की दृष्टियां रही हैं उनको अम लोग संशेप में आपके सामने रखने की चेश्टा करेंगी बारे में बारे में विग्यान की भूमिका के बारे में दर्शन के बारे में संस्क्रति के बारे में धर्म के बारे में समाज के बारे में उनके बारे में जो कुछ भी हम निरणे लेते हैं उन निरणे उनको बनाने में किन विचारों की भूमिका है कौन-कौन से वो विचारक हैं, कौन-कौन से उनकी उपुस्तके हैं, जिनके माध्यम से आप ये जान सकते हैं कि आज की जो हमारी विचार दृष्टी है, वो कैसे निर्मीत होती है। ये विशह मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। मैं जानता हूं कि जो बात मैं कहने जा रहा हूं, उसके लिए थोड़ा सा एक उपर काया एक ओचिस्तरी एमानसित धरातल होना चाहिए, आप लोग विद्यार्ती हैं, लेकिन हमेशा से मेरा ये प्रयास रहा है कि विद्यार्तियों को थोड़ा उपर उठाने की कोशिश की ज अब आया जाए, लेकिन हमेशा एक सिक्षक का ये प्रयास होना चाहिए कि आप जिस इस्तर पर हैं, उससे आप कुछ एलिवेट करें, उससे आप कुछ उपर होगे, उससे इस्तर पर आयना या और भी नीचे के इस्तर पर चले जाना ये कोई दशस्त मार्ग नहीं होता है. देखे, भारत की सब्धय आए, जिसके बारे में तरह तरह की ठीका ठीपड़ियां की जाती है. संसार की इसे कोई सब्धय नहीं होगी, कोई सिविलाइजेशन नहीं होगी जिसमें उतार चढ़ाओ के दौर ना आते हैं. और उतार चढ़ाओ के इस दौर में दुनिया की ब पढ़ा होगा इसे आज को लिराग कहते हैं। दुनिया के ऐसी बहुत सारी civilizations हैं जिनके racist बचे हुए हैं, जिनके कुछ चिन्न बचे हुए हैं, लेकिन तो basic and substantial element of those civilizations, those haven't disappeared. लगभग समाप तो चुके हैं उनको आप सभेता के रूप में, आज के युनान को आप युनान की सभेता के रूप में नहीं देख सकते हैं। आज की इटली को आप रोमन सिविलाजेशन की सभेता के रूप में आप नहीं देख सकते हैं। जीब की सब्वेटा को आप चीन की वो जो गौरोशाली उनकी संस्क्रति थी कनफूसियस और लाउट से की उस दिश्टी से आप आज के जीबिंग के चीन को आप नहीं देख सकते इराग को आप मेसरपोटेमियन सिविलेजीशन के दिश्टी से आप नहीं देख सकते लेकिन भारत में अभी भी तमाम उत्थात पथन के दौर के बावजूद न किवल सब्वेटा के चिन बचे हैं बलकि उस सब्वेटा को हम आज भी जी रहें अभी पिश भी लोकी बश्ता है अभी बिपनी आद भाश्र स्नस्रित को पढटिए बच्थ कोप्डवेट रहें therefore we find a consistency and continuity in the way of this great civilization from the time immemorial this is not a civilization it is only 5000 years old we are not nation making but we are nation by birth attributes which are responsible to define a nation have been given from the birth of this nation so this is a false idea that we are a nation in making or India is a nation in making or the idea or element of nationalism came to India through the British colonialism these all are false premises and false narratives so we are one of the most famous people that we are the most famous people that we are the most famous people that we are the most famous people when we are British and we are the most famous people that we are the most famous people for the thousand years we were under the Islamic rule and after that for 250 years we faced a crisis from the British colonialism and British imperialism and British imperialism but we are not the most famous people that we are the most famous people that we are the most famous people उसके बाव जो भारती समाज का जो आंतरिक रस्प्रवा है जो इंटर्नल लिविंग फ्लो आफ ते सेंस आफ सिविलिजेशन है वो कभे डिफ्टर्ब नहीं होगा हमारी अपनी सभेता के जो मान बिंदु है है तो पेरामिटर्स ओपować सिविलिजेशन है तरिभी आफ और काल्चिर और सिविलिजेशन है कभी थी प्याफ सिविलिजेशन了吧 कुलेकर करें कुले करके हमारी सिविलिजेशन को डिफाइं करते हैं कभी हमारे मन में कोई संदेह पेलारी अभी उन्कोले करके कोई आत्म जिश्धा सहींता केसिती फोई इन्परियरिटी complex developed न हिभा . Throughout this 1000 year's Muslim rule , internal spirit of the Indian society was intact. We never developed a sense of inferiority oree any dubiousness or cons motif usan regarding our values and standards regarding the values and standards of our culture and civilization no ambiguity took place during the Muslim role within the flow of the society लेकिन जो बिटिश रुपनिवेश्वाद है जो बिटिश कोलनलिजम है जो बिटिश रूल अबर इंडिया है इसका करेक्टर इस मुस्लिम शासंकाल से भिनरा और इसने कुछ इस प्रकार की विवस्ता है पैदा की यह इस प्रकार की एक अलग विचार दरिश्टी अलग वाड़ व्यू लेकर के हमारे सामने आया कि हमारी अपनी सभेटा और संस्क्रती को देखने के जो मानदंड थे जैसे अब अपनी कल्चर को देखते थे जिन निगाहों से देखते थे जिन परमेटर के माध्यम से देखते थे जो हमारी स्टेंडर्स के हमारी सभेटा और संस्क्रती के उनको लेकर के गंभीर शक और संदे हमारे दिमाग में उत्पन्न हो गया. This was the success of British Empirism which created a sense of inferiority and dubiousness and confusion and suspicion and ambiguity regarding the standards and attributes of our own civilizational ethos regarding our own cultural ethos. ये बात मुस्लिम शासनकाल में नहीं हूँ. इसलिए हमने आपके कहा कि पूरे मुस्लिम शासनकाल के दौरान भारती समाज का आंतरिक रस्प्रवाह अक्छोण बना रहा हूँ. British शासनकाल में भारतीयों के मन में अपनी सप्वेता और संस्त्रती को लेकर कि जो गौरों का भाव था, जो integrity, जो integration था, वो integration धिरे-धिरे disintegrate होता है, हमारा अपनी सप्वेता और संस्त्रती के मूल्यों और माननेताओं को लेकर के एक भ्रम और एक inferiority का भाव हमारे अंदर उत्पन्न होता है. और महर्शी अर्विंद का आप लोगोंने नाम सुना होगा, महर्शी अर्विंद इस बात को रिखांकिक करते हैं, कि जिससे हम लोग भारत का पुनर जागरण कहते हैं, वह पुनर जागरण बहुत सारी जटिलताओं से भरा हुआ है. वास्तों में पुनर जागरण है कि नहीं इस पर प्रिविचार करने की अवशक्ता है. इनेसा रंच बाशा का शब्द इसका मतलब होता पुनर जागरित होना, फिर से जागना, यानि आप कभी जागरित थे, आप सो गए, आपको फिर से जगाया गया. उने के बाद जब आप जागते हैं, वो आपके अपने पुरानी स्मृति रहती हैं, आपको अपना नाम पता रहता है, आपको अपने माता-पिता का बोध रहता है, आपको अपने भाई-बैनों का बोध होता है, आपको अपने समाज का बोध रहता है, कि आपकी इस समाज के हैं, To which society you belong, who are your parents, who are your four fathers, who are your brothers and sisters, जागने के बाद भी आपको इसका हिसास रहता है, लेकिन ये एक ऐसा पुनर जागन था, जिसमें आपको जब जगाया गया, तो आप अपना नाम ही भूर गये, आपका नाम कुछ और था, और आप जब जगे, तो आप अपना नाम कुछ और लेने लगी, आपका नाम सुप्रमनेन था, जब आप जगे तो आप अपने आपको देविट कहने लगे कुछ इस तरीके का उनर्जाक्रण आपकी जो अपनी अस्मिता आपकी जो अपनी पहचान आपकी जो अपनी सफेटा और संस्रती के मांदन्ड थे आपके अपने और स्यवेलिजेशन और कुल्चरल इतोस थे उनको उनकी कोई रिमेंब्रेंट साथ की नहीं रहे हैं उनकी को इस मुख्षी आपको नहीं रहे हैं और स्क्षैमार्शय विंद कहते हैं इंडियन रेनेसांव कि अगैस्ट इस्टा एशियन एडिसन और यूरोपियन रेनेसां तो भारतिय पुनर जागरन है वो यूरोपी पुनर जागरन का एशियाई संस्क्रण है। पुनर जागरन कालीन व्यवस्था को स्विकार करता है इसे हम लोग पुनर जागरन की व्यवस्था ज्यानोदय की परमपरा एंलाइटनमेंट एज या एज ऑफ रिनेसा कहते हैं वो चीज उसी तरिके से अपनी पुरानी परमपरा के मुल्लियों को विस्मृत करके एक नई यवस्था को लाने की जो बात थी बिलकुर उसी प्रकार का प्रभाव अंग्रीजी उपनिवेश्वात के माध्यम से भारत के उपर भी पड़ा और भारत के लोग भी अपनी उस पुरानी परमपरा के मुल्लियों और मान्यताओं को उसी प्रकार से बोलने लिए कुल आजाद हुए इस देश में जो स्वतंत्र हुए याराज भी कि स्वतंत्र था जो हमको प्राप्त हुई देट इंडिपेंदेंस फ्रॉम दे प्रिटिस इंपेरिलिजम जमेंसे अगस्ट 15 1947 उस तिन हम अपने आपको एक ऐसी जगह पर खड़ा पाते हैं जहां से हम आगे त वे पटेंग फ्रीडम अड़ गॉश्ट अध्याइब इनन्युमर्ण पिन्निमर्ण सेक्रिफाइस दन बाई आवर फ्रीडम प्रॉट्र लेकिन हमको यह पता नहीं है कि हमको किधर जाना है हम फटंत्र हो गए तो बेडियां अंग्रेजों ने हमारे हाथों में लगाई थ लेकिन हम दो रायें पर कड़े नहीं है हुआ कर यह समझ नहीं पा रहे हैं कि आगे तो जाना है लेकिन किस जिशा में जाना है ऊब मॉदिधी है वह असमंझस है है गोजो दुविधा आज तक जोड़ारा आ आज तक हमारा पिच्छा नहीं छोड़ पाई हम अभी बहुत समझ पा रहे हैं कि हमको अपने समाज को किधर ले करके जाना है हम कॉने परिवार की वेवस्था को किस प्रकार चलाना है हमको किस परकार का परिधान धारण करना है हमको किस प्रकार की सिक्षा प्राब्द करनी है या हमको अपनी आगे आने वाली पीडी को किस प्रकार की सिक्षा देनी है वो जो डाइलमा है वो जो द्वंद है वो जो असमंजस है अंग्रेजों ने हमारे दिमाद को इस तरीके से भ्रमित कर दिया कि हम यह तैहीं नहीं कर पा रहे हैं आज तक कि हमको किस रास्ते पर जाना है जाना है आगे इसलिए आप देखिए कि जितनी चीजें आप के समाज में हो रही है आपकी अर्थलबस्ता में हो रही है, आपकी राजनीत में हो रही है, उनको लेकर के हमेशा आपके मन में कुछ ना कुछ खटक्ता रहता है, आप उसको सवभावी कुरूप से स्विकार नहीं करता है। क्योंकि हमारे सनुसकार, हमारे इधोर्स, हमारी बनावट, हमारा जो ट्रेडिशनल कांफिगूरेशन है, हो बिल्कुल अलग प्रकार का है। और ये देश जिस रास्ते पर 1947 के बाद चल निकला, वो रास्ता बिल्कुल उसके अपोजी थे उसके खिलाफ। इसलिए हम टै नहीं कर पा रहे हैं कि आजाद होने के बाद, अब तो 70-75 साल हो गए, हमको जाना किदर, ये दुविधा, ये प्रॉब्लम, डाइलमा हमारे साथ अभी तक बना हुआ है। आप लोगों ने विपिंचंदरपाल का नाम सुना होगा है। की आफ उबाद शुना नाम सुना है, औच ये पानित। शुल अनओस्दॉब्लम सुनानी तर नाम सुनाे विपिछंद्रपाल का रि rattlingrafट कर वें तक दूडेवाब्ट मैं, तक ये written by Vipin Chandrapal addressing to his European friend telling about the configuration of Indian mentality and the reasons behind it. Vipin Chandrapal इस किताब में लिखते हैं कि आज भारत के लोग अपने आपको जिस तरह से सोच रहे हैं उस सोच के पिछे कारण क्या है? बिल्कुर उसी बात को जो हम आज आपको बता रहे हैं. किसी बी चीज को ले करके जो हमारी सोच बनती है उस सोच को बनाने के पीछे क्या कारण है? Vipin Chandrapal कहते हैं कि जो Contemporary India की जो उस समय भारत के लोगों के अपने माने में सोच बनी उसको बनाने में तीन फैक्टर से रिस्पॉंसिबल थे There were three factors responsible to configurate Contemporary observe themselves Their decision making was configurated by three important factors पहना फैक्टर था वो कहते हैं कि जो ब्रिटिस अधिकारी भारत में आए जो ब्रिटिस ओफिचियल भारत में आए तो एड्मिस्टर इंडिया उन्होंने जिस तरीके से भारत को गवर्न किया The pattern of governance of India through the British officials impacted very much regarding the making and remaking of Indian mindset जो आप लोग हर चीज के इस्टेंडर्ड देखे ने इसका आप लोग लॉजिस्टिक्स कहते हैं ऐसे हमारी classroom होनी चाहिए यह हमारी uniform होनी चाहिए इतने हमारे periods होनी चाहिए हर काम हम घड़ी देख करके करते हैं हर चीज का अपना इस्टेंडर्ड है यह जो calculations, यह जो measurements, यह जो sense of time यह जो सारी चीजी आईए अंग्रेज अधिकारियों के द्वारा आईए क्योंकि उनको आपको अपने तरीके से administer करना था आपको एक ऐसा citizen बनाना था जो एक ऐसे system में रहने के अनुपूल हो, एक ऐसे system में रहने का फ्यस्त हो, जिसको आसानी से guide कर सी है आप जाना उसमें सवाल जबाब करने की बुन जाहिस में ना रहे, आप से का आगे stand up तो आप खड़े हो जाए, आप से का आगे sit down तो आप बैट जाए, आपको तो uniform कहीं है यह वो uniform पहन करके आए, जितने बज़े आपको आना उतने बज़े आप आए, जितने बज़े करने वाली बात है, यह British officers ने हिंदुस्तान में शुनता है, अर चीज का सर्वे करना, जो शुर्वादी जो जिला कनेक्टर साए हिंदुस्तान में, उनने एक एक जिले का गजेटियर लिखा, जो स्टुदें शोट गजेट, जोर आर्काइब सेंद ट्राइब सेंद आपको गजेटियर's, प्रविचर सेंदुस्तान इस उर अधिश्तिक. एच अवर अधिश्तिक अविटिक अन्या वरे जिफिले का इस प्रवादी विफिले प्रवादियर के बिफिले के लिफिले का पुदेटिक. उन्हों लिखा कि यहां की जल्वायू कैसी है, how is the climate of this state, which are the main crops of this state, which are the main food habits of the people of this state, what is the clothing pattern of this state, which type of birds and animals are found in this state, which type of flora and fauna is found in this particular district, which type of criminals are there in a particular district, and what is the style of their doing crimes, each and everything, mind-winkly observed by these district collectors are mentioned in the great years of these districts. इसलिए जो standards के हिसाब से चलना हर्चेश को कैल्कुलेट करके चलना हर्चेश की माइमेंट से माइमेंट से माइमेंट डिटेल को अबजर्व करना ही है, जो हम लोगों ने सीखा, इसको सिखाने और बनाने में जो उप्रेटिस एड्मिनिस्ट्रेटर्स थे लोगिस्टिक कलेक्टर्स के उभी वड़ी मुझी था, उन्होंने इस तरीके का हमार आए, स्टैंडर्ड और जग्री माइंड से लिए और वह आज तक हमको अपनी पढ़ाई दिखाई में देखने में आता, हर चीज करने स्टैंडर्स ने करें, आप लोगा आगे अभी इंवर्स्टिस में जाएंगे, अगर आप भीस्टी करेंगे, रिसर्स करेंगे, तो पेपर ल जाएंगे, आप लूप लोगा है, आप लूप सब्स्टाइब की नियों के पिछे आप लेखेंगे, पुछ रफरेंसेस लिए होगे, पुछ रफर्दा रीडिंग्स, वार अब्वार अबदाइश प्रूप अधिरीश, वह रफरेंसेस लिखने की क्या स्टाइल होगी, उ वो एक टाइट फॉर्मल सेटप है यह चीज हम लोगों को इसके बाद में कुछ प्रिटिस मिश्णरी भी भार्ट में आए बार्ट में चर्च में किरल वगेने में आप लेखते हैं कि रिष्यनिकी का काथी एक्स्पैंशन हुआ अब चर्चेश लने कि इनके फादर साइब मिश्णरी जाए और उन मिश्णरी इस नहें अपनी दृष्टी से अपने तरीके से भारत के डिलिजन को और इस यह सिंवर्थ को देखें और डिफाइन करने की बोश्चिश कि पीछ आपी बोश्चिश नहीं यह अब अरो लीला टिव तर्चा भी वस्ट्रेंशन श्चिशश नगर्चिशन को भारत को गोंगे सिंथा इस नहीं तो नहीं करेंशनी अन बृत्ष्च मिश्णरी कि ए उन बिरिश्मीशने इस ने और रहत की द्ढ को यहां की पर्छेशने तो नंतरा को, यांके सिंबंस को, यांके देवी देवताओं को, आपने तरीके से इंटर्फेट करने को पुछिए साथ। The second group of people who have post India, our British missionaries, and British missionaries try to explain and interpret Indian religion, Indian religious traditions and Indian gods and deities as per their own understanding. कि मने दुरगा के पारी में कुछ रही आपक्य हनुमान के अकुछ के आप शुन के अकुछ आपको, इस प्रकार कुन के कटि competent और अभी आपको इस प्रकार कुछ पादिया सथ्कंडे को मेर जाती होगा। को ये inexpensive to understand Indian religion Indian religious way और इंदियाद बेयुड परफॉर्मिंग रिलिजन फाइडे पीपुल्स सब्सक्राइब करें अपने देवी देवताओं को कैसे देखें आपके परवर्टेंट प्रॉपर सेंस ऑफ और इलिजन और इलिजिए स्टेशन और इलिजिए सिंबल और तीसरा पूल लोगों का है विपी जंदरपाल कहतने है जो ब्रिटिस उपने वेश्वाग या ब्रिट इस को लॉडिजन के भारत में आने के कारण बहुत सारे इडियोपने स्कॉलर से जिनोंने भारतवर्ष को देखने की सवजने की कोशिश भी उनका इंकरस भारतवर्ष के बारे में प्रिए पोई लाउंग इडवेंट आप प्रिटिस उंपरिशन तो इंडिया, तेर सच आपको flourिए में आपको औरिफ रटिया में लिए प्रिभड़ा है अने अने में लिए स्कॉदें रहबा कार्म नहीए है त marché beggingegar में थ Fang Hegel, and Marx, etc. में नोटनों आवियर नमेंज, Parker, Willowby, Dunning, Hegel, Marx, and Montesquieu. Montesquieu. Hegel, Marx, Montesquieu, Parker, Willowby, and Hegel. These are a few out of so many. Some of them commented that India has no proper sense of state. There is no proper sense of idea of pure state in India. State is very much intermingled with the religion. State is very much mixed with the society. There is no proper sense of law in India. law is very much mixed up with religion and ethics. There is no proper sense of sovereignty. The concept of sovereignty in Indian polity, it is very much mixed with some metaphysical attributes. So all things are very much intermingled with the society and politics and philosophy and law and ethics. All these things are so intermingled, so delicately intergoing to each other, that it is very difficult to find their pure ideas. They were habituated to seeing the pure idea of state in the views of Thomas Hobbes and Locke and Brousseau and so many other Western scholars. They were habituated to observe a pure idea of law as propounded by Virgo Raman thinkers and Mantis Q and so many other scholars. So all these ideas were so stipulated by Western scholars, were not found in Indian intellectual capacity. So the question it is very difficult to know about Indian society of state.